हेलो एव्रिवान गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू अल अफ यू आप सब लोग अच्छे होंगे और आज मैं आप लोग के साथ अपना मॉर्निंग टू आफ्टरनून रूटीन शेयर करूंगी एक्शली यह पूरा मॉर्निंग टू नाइट रूटीन मैंने शूट किया है लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी पूरे दिन की तो मैं इसको दो पार्ट में शेयर करूंगी और उसके बद मैं जाती हूँ थोड़ी देर के लिए बाहर थोड़ी सी सुकून की सांस लेती हूँ और उसके बाद शुरू करती हूँ दिन की ये है पनीर का water रात में ही मैंने पनीर निकाल करके रख दिया था और पानी बहुत गरम था तो मैंने बाहर ही छोड़ दिया था रात में ही मैंने black kismis भी सोक कर दिया था ब्रश करके सब लोगों को दे दूँगी मैं और उसी के साथ मैंने मिट्टी के बर्तर में यहां पर दही जमाया था और दही मैंने मिट्टी के बर्तर में इसलिए जमाया क्योंकि मुझे चाहिए थी आज थोड़ी सी थिक दही तो मिट्टी के बर्तर में जमाऊना तो जो भी एक्ष्ट्रा पानी होता है वो अच्छे से एब्सॉप कर लेता है और आपको एक थिक दही मिलती है इसके बाद मैं आराम से बैठ करके अपना पानी पी और उसके बाद फ्रेश वगरे होकर के ब्रेश वगरे करके फिर मैं आत कर घरा कि अब मैं कंडिनिसली करूंगी और जब भी मैं ब्रेक करूंगे मैं दो दिन से जादे का ब्रेक ना करूं तो सबसे पहले मैं Meditation करती हूँ और मैं टाइमर लगा करके करती हूं 10 मिनट का फिर उसके बाद योगा शुरू करती हूं और इस बार योगा में जब bedroom में आई तो मैंने देखा कि उसने पूरा bed भी समेट दिया है, सारे bed sheets को उसने side में रखके और pillows वगरे set करके पूरा bed साफ करके आया, सुबह सुबह मैं एक दम खुश हो गई देख करके, अगर ऐसी छोटी छोटी help भी कोई कर देता है घर में बहुत आराम मिलता है, इतनी छोटी सी चीज है, लेकिन जो करते हैं, जो घर संभालते हैं, उनको पता है कि एविन इंसान अगर एक ग्लास एक जगर से उठागर के दूसरी जगर रख देता है, तो भी बहुत बड़ी help हो जाती है, तो उसके बाद मैंने उसको पानी दिया और वो brush वगरे कर लिय तो फिर मैंने उसको blacksmith भी दे दिया थोड़ा सा, और अब आई हूँ kitchen में मैं अपनी preparation के लिए, तो आज breakfast में मैं दोसा बना रही हूँ, तो उसके साथ मैं यहां पे बना रही हूँ, टमाटर की चटनी, और दोस्ती के साथ टमाटर की चटनी बहुत पसंद से खाते हमारे गर में, तो सबसे पहले यहां मैं tomatoes cut करके और सबसे पहले आरव के लिए बना दूँगी, क्योंकि उसके लिए छोटी सी मीर्चे डाल के बनाओंगी, जब उसकी बन जाएगी, तब तक मैं दूसरा काम करूँगी, और उसी pan मैं हमारे लिए भी बना दूँगी, तो यहां प करके, इसको mix करके मैं धग दूँगी, और पानी बहुत सारा यह छोड देता है, तो इसमें oil की जरुद भी नहीं पड़ती है, और आज lunch box में मैं बनाने वाली हूँ, mix wedge roll, और उसके लिए यह मैंने रात में ही पनीर निकाल के रखा था, तो rolls के लिए मैं यहां पे onions cut कर ले और oil ना डालने की वज़े से या पीच वीच में अगर ना mix करो, तो थोड़ा सा नीचे चिपक जाता है कडाई में, बट वो एक अलग सी सोंधी सी taste आती है, तो यह भूने हुए tomatoes की आती है, वैसे ही आती है इसकी, तो यह fry हो गया तो मैंने इसको छोटे वाले mix जार में न नमक, हर ये मिर्च और थोड़ा सा फ्राई होने के बाद इसमें लेसन की कलियां डाल करके, उसके बाद इसको भी ढख करके, मैं सेम उसी तरीके से cook करूँगी, ये साथ-साथ में cook होता जा रहा है, और एक साइड मैंने chopping भी शुरू कर दी है, तो वो भी काम हो जाएगा मे तो यहां पर मैं vegetable saute करने के लिए कडाही रख रही हूं, और इसमें मैंने डाला है mustard oil, उसके बाद onion जो मैंने slit करके रखा था, उसको मैंने इसमें डाल दिया है, और जब भी rolls वगरे के लिए vegetable saute करें तो हमेशा high flame पे करें, मैंने यहां पर थोड़ी से जल्दी बाजी के चक तो मैंने चटनी को भी पीज दिया, तो आप चाहें तो यहां पर तड़का भी दे सकते हैं या फिर बिना तड़के का भी खा सकते हैं, तो यहां पर प्याज फ्राई हो गया है, फिर मैं यहां पर डाली हूँ थोड़ा सा जिंजर गालिका पेस्ट और उसके बाद इसको अ आड़ कर दिया और उसके बाद मैं इसको फ्राई की, साथ में मैं यहां पर दोसा बना रही हूँ आज ब्रिक्फस में, तो दोसे के बैटर में मैंने यहां पर नमक और जीरा डाल करके उसको अच्छे से मिक्स करके रेडी कर दिया है, और इसमें मैं पानी की जग़र बटर ब डूसा डाल दीया है और इसके उपर घी डाल करके इसको कहा है दोसा पेटर रहो एडली के नालेजेंस आप आराम से इसको अलग अलग वेराइटी में बना करके खा सकते हैं तो यहां पे चटनी भी रेडी हो गई है इसमें लास्ट में थोड़े से धनिया की पत्ते डाल करके और हलका सा इसको फिर से धक करके कुक करना है उसके बाद बस मिक्सी जार में निकाल करके इसको ब्लेंड कर लेना है तो यहाँ पर दोसा भी रेडी हो गया है एक साइड ठोड़ा सा ब्राउन हो जाए फिर दूसरे साइड भी फिलिप करके और जस्त तीन-चार सेकेंड के लिए उस साइड भी कर देने से अच्छी से दोसा कुक हो जाता है दोनों साइड उसके बदने ब्रिक्फस्ट में दे दूँगी वेजटिबल्स अलड़ी सौटे हो रहे हैं उसमें मैं यहाँ पे कैपसिकम्स के भी स्लिट्स करके डाल दे रही हूँ वो भी फ्राई हो रहा है और यहाँ पे मेरे पास था पॉपल कैबज तो इसको आये तीन जार दिन हो गया था तो इसलिए मैंने थोड़ा सा और फ्रेश करने के लिए उपर की दो तीन लेयर्स में निकाल दी और इसको भी स्लिट करके मैंने वेजटिबल्स के साथ एड़ कर दिया और यह बहुत लए भाइन मैंने फलेम को आउफ कर दिया अब यहां पे रूल के लिए मैं डो बना रही हूं तो बैसिक दो जैसे मैं रोटी के लिए बनाती हूं सेँग वैसे ही रोटा के लिए बनाती हूं सेइम वैसे ही रोल के लिए ने उसके साथ थोड़ा सा ओ taxpayer है अईं़ उसके बा बहुत सारा काम हो जाता है, तो मैंने उसको थोड़ा से आड़ किया, पूरा आड़ नहीं किया, क्योंकि बहुत अगर स्ट्रॉंग पालक का टेस्ट आने लगेगा तो बच्चों को खाने में थोड़ी से दिक्कत होती है, तो इसलिए मैंने हाफ अप तो प्यूरे डाला और बाकी का आटा मैंने पनीर के पानी से गूत दिया, इसका एक सौफ्ट सा डो बना करके मैंने उसको रग दिया, और सुबह एक साथ एक ही टाइम पे बहुत सारा काम हो जाता है, तो अभी देखे किचन की हालत कैसी हुई है, पूरी चीज तीन-चार काम चलता है, तो पूरा कीचन ऐसे फैला रहता है, अगर टाइम मिलता है, तो बीच-वीच में समीटती रहती हूँ, अदरवाइस जब सारा काम हो जाता है, ब्रेक्वस्ट वगरेगा, उसके बाद फिर मैं इसको समीटती हूँ, तो डो का रेस्टिंग टाइम साड़ी हो गया है, अब इसको मैं हाद से ठोड़ा सा गूत करके और इसकी रोटियां बना लूघी हूँ, और साटा हाइस anymore हाद हो जब मैं निकाल के इसको गूती तब मिछे फील हूँ, तो फिर से उतना ना साट नहीं था कि फिर से मैं उसको गूत हूँ, थोड़ा डाल करके और फिर LINE में मैं पनीर को इस SH olives में कट करके डाली हो कि हर BITE में यह पनीर थोड़ा सा है क्योंकि पनीर मैंने रात में अपनीर काफी कम बनाए था और उसके बाद फिर मैं इसको Regist के help से half cut कर दी اور butter paper में रोल करके आरोगे L speracle में चारो के लीड़ी हो connect Green Dobal समीट ली सबकुछ साफ उफ कर दिया मैंने फिर मैं आ गई अपने बेट ने रहते हैं किया नहीं पे उसके बाद आकरके थोड़ा सा पैरों का स्रेचिंग कर लो ना तो जो lower back में जो पीन होता है वो भी कम हो जाता है फिर इसके बाद मैं अपना breakfast की breakfast करने के बाद अपना work start किया है मैंने और आगर के मैं system के पास बैठ गई इसके बाद फिर मैं अपना work start करूँगी और मिलूँगी आपसे next vlog में I hope आपको मेरा ये vlog पसंद आया होगा thank you so much for watching bye bye and take care